हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है सब कुछ टाइम टू टाइम। आज मैं आप लोगों को फिर से बताने जा रहा हूं कि 16 सोमवार व्रत में चूरमे के लिए प्रसाद कैसे बनाते हैं, churma prasad कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैं पहले से ही एक वीडियो अपलोड कर चुका हूं, पर मैं दोबारा आप लोगों को एक सरल तरीका बता रहा हूं जो पिछले वाले वीडियो से भी सरल है, जिसको बनाने में आपको मुश्किल से ज़्यादा से ज़्यादा 20 मिनट का समय लगेगा और 20 मिनट में ही आपका चूरमा बनके तैयार हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं कि ये कैसे बनाया जाएगा। इसके लिए आपको जो सामग्री लेनी है उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ, आप नोट कर लें, पहले से तैयार कर लें। आपको 150 ग्राम गेहूं का आटा लेना है। मैं आपको 150 ग्राम गेहूं के आटे के हिसाब से बता रहा हूं, आप इसको कम और ज़्यादा बना सकते हैं। 150 ग्राम गेहूं का आटा और 100 ग्राम गुड़। गुड़ देसी होना चाहिए, मीठा गुड़ होना चाहिए, खट्टा वाला गुड़ नहीं होना चाहिए। और आटे में सानने के लिए आटे को मिक्स करके उसको गूँथने के लिए, आटा तैयार करने के लिए आपको पानी चाहिए। करीब 150 ग्राम पानी हो जाएगा, कम ज़्यादा भी हो सकता है। आप जब बनाएंगे तो आपको खुद ही अंदाजे से पता चल जाएगा। और तेल या देसी घी, शुद्ध तेल मूंगफली का या तिली का तेल या तो फिर शुद्ध देसी घी, इन तीनों में से कोई एक चीज़ की आपको आवश्यकता पड़ेगी। जो आपको आटे में मोमन मिलाने के लिए करीब 2 से 3 चम्मच तेल चाहिए पड़ेगा। और फिर बाद में उसको तलने और फ्राई करने के लिए जो है आपको जो है तेल की ज़रूरत पड़ेगी। तो करीब 150 से 200 ग्राम तेल में आपका काम हो जाएगा। और आपको अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स भी लेने हैं, जो सूखे मेवे आपको पसंद हो आप वो ले सकते हैं। आप जैसे देख रहे हैं कि आपको आटा ले लेना है, फिर उसके बाद आपको आटे में थोड़ा सा मोमन मिलाना है। मोमन 2 से 3 चम्मच तेल, घी, कुछ भी आपके पास जो हो, मक्खन भी आप डाल सकते हैं। और फिर इसको अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद जब तक ये सब पूरी तरह से अच्छी तरह मिक्स नहीं हो जाता तब तक आपको मिक्स करना है। फिर इसके बाद आपको आगे क्या करना है वो बताते हैं। इसके बाद आपको 100 ग्राम गुड़ का करीब 50-60 ग्राम पानी में या 1 कप पानी में मान लीजिए 100 ग्राम गुड़ का आपको सीरा गर्म करना है। और उसके बाद जब वो ठंडा हो जाए उसका वेट करना है। जब वो ठंडा हो जाए तो आपको उसको अच्छी तरह से छन्नी से छान लेना है ताकि उसमें कोई भी कचरा ना रहे। और जब छान लेना है फिर उसको आगे यूज करना है आपको। ये आपका गुड़ का सीरा छन चुका है। अब इसको रख के आप ठंडा कर सकते हैं, या फिर आपने अगर पहले से ठंडा करके छाना हुआ है तो फिर आगे प्रोसेस करें, आगे जो प्रोसेस है उसे पूरा करें।
अब आपको तैयारी करनी है। तो आपने जो आटा लिया था उसमें मोयन पहले मिला चुके हैं, उसमें आपको गुड़ के सीरे से थोड़ा थोड़ा सीरा डाल करके उसको आटा लगाना है। आटा बहुत ज़्यादा टाइट और बहुत ज़्यादा मुलायम नहीं होना चाहिए। जैसे रोटी और पूड़ी बनाने के लिए आटा बनाया जाता है, इन दोनों के बीच का आटा होना चाहिए। मतलब रोटी के लिए बहुत मुलायम आटा लगाया जाता है और पूड़ी बनाने के लिए बहुत ज़्यादा थोड़ा टाइट आटा लगाया जाता है और रोटी बनाने के लिए थोड़ा मुलायम आटा लगा। पर ये आटा जो आप लगाने जा रहे हैं गुड़ के सीरे से, ये ना ज़्यादा टाइट होना चाहिए ना ही ज़्यादा मुलायम होना चाहिए, ये नॉर्मल होना चाहिए। तो आप देखते जाइए, देख के समझ लीजिए किस प्रकार आटा लगाना है। अगर आटा लगाते समय आपका सीरा ज़्यादा हो जाए, आटा गीला हो जाए, तो आप उसमें और आटा ऐड कर सकते हैं, अलग से मिला सकते हैं। और अगर रूखा रहे, सूखा रहे, आपको गीला करना हो तो आप अलग से थोड़ा सा सीरा भी उसमें ऐड करके उसको अच्छी तरह गूंद सकते हैं। आटा आपको बहुत अच्छे से लगाना है, उसको अच्छी तरह गूंद कर तैयार करना है, क्योंकि अगर आपका आटा अच्छी तरह नहीं लग पाता है, अच्छी तरह आप उसे गूंथ करके मुलायम नहीं बना पाते हैं आगे, तो फिर ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा और इसके स्वाद में भी गड़बड़ी हो सकती है। इसलिए ऐसा ना हो तो आपको आटा अच्छी तरह से सॉफ्ट बना के रखना। देखिए आटा लग चुका है। अब आपको इसे 15 से 20 मिनट या कम से कम आधे घंटे के लिए इसको सेट करने के लिए रखना पड़ेगा। कपड़े से ढक के, कपड़े को आप हल्का गीला करके रख सकते हैं या बिना गीला किए हुए भी रख सकते हैं, या फिर किसी पन्नी पॉलीथीन को लपेट कर भी रख सकते हैं। वैसे आप कपड़े का यूज करें तो ज़्यादा बेटर होगा। फिर इसे निकाल करके एक बार आपको फिर से इसको हल्के से मसलना है और मसल के सेट करके रख लेना है इस्तेमाल करने से पहले। फिर अब आपको इसकी छोटी छोटी पूड़ी की साइज़ में बेलने के लिए आपको इसकी छोटी छोटी लोई बनानी है। तो उसकी लोई काट के पहले से रख लीजिए। देखिए इस तरह से लोई काट के रख ली गई है। अब इसको आगे आपको बेलना है और छोटी छोटी पूड़ी की साइज़ में इसको बेल करके रख लेना है। आप चाहें तो इकट्ठा बेल के रख सकते हैं या फिर 1 बाई 1 बेल करके इसको सिला सकते हैं। अब इसको देसी घी या तिल या मूंगफली के तेल में आपको फ्राई करना है। तो उसके लिए आपको कढ़ाई चढ़ाइए और कढ़ाई में, और हाँ, पूजा के लिए इस्तेमाल करने वाला कोई भी बर्तन सिल्वर का मत कीजिए। मैं आपको बताने के लिए जो है, दिखाने के लिए यूज करना हो वो बात अलग है, पर रियलिटी में जब पूजा के लिए कोई सामग्री बनती तो उसमें सिल्वर का कोई भी बर्तन यूज नहीं होता, इस बात का ध्यान रखिए। अब आपको कढ़ाई को गर्म करने के लिए गैस की आंच को तेज़ कर देना है और जब आप फ्राई करने लगें तो आपको आंच को थोड़ा मीडियम कर लेना है। और जब बहुत देर आंच में चढ़े हुए कढ़ाई को टाइम हो जाए, बहुत ज़्यादा गर्म हो जाए, तो आप उसको पूरा धीमा भी कर सकते हैं। अब आपको अच्छी तरह बेलना है वो जो आपने लोई काटी थी उसे, और उसको ना ज़्यादा मोटा रखना है ना ज़्यादा पतला रखना है, मीडियम साइज का मोटा बेलना है आपको।
आप चाहें तो एक एक करके बेल सकते हैं, मैंने इकट्ठा ही बेल करके रख लिए हैं। और अब आप इन्हें फ्राई कीजिए। फ्राई बहुत आपको ध्यान से करना है, जलना नहीं चाहिए। और उनको थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक या उससे थोड़ा डार्क भी कोको ब्राउन होने तक आप उन्हें फ्राई कर सकते हैं। वैसे भी ये गुड़ का बना हुआ है तो कोको ब्राउन कलर ही आएगा। और जब अच्छी तरह फ्राई हो जाए तब आपको उसे निकाल लेना है और इकट्ठा कर लेना है एक जगह। आप देखते जाइए कितना फ्राई करना है। ये अभी फ्राई हो रहा है, पूरी तरह फ्राई होने में अभी इसको कुछ फ्यू सेकंड्स और लगेंगे। अब आप देखिए जिस तरह का ये कलर है, इस तरह के कलर में आपको इसको फ्राई करके निकाल के रख लेना है। फिर आपको इस तरह जो बाकी हैं उन्हें भी फ्राई कर लेना है सब। चलिए फटाफट से ऐसे कर लेते हैं। अब ये बिल्कुल फाइनल स्टेज में पहुंच गया है। तो गैस बहुत तेज़ हो गई, कढ़ाई बहुत ज़्यादा ओवर हीट हो गई, तो उसको धीमा कर लेते हैं। तो आपकी भी जब कढ़ाई ओवर हीट हो जाए तो आप उसको बिल्कुल एकदम स्लो पे कर लीजिए, जैसे हमने कर लिया है। चलिए अब इसे भी कंप्लीट कर लेते हैं जल्दी से। तो ये फाइनली ये भी तैयार हो चुका है, अच्छी तरह सिक चुका है और बहुत ही प्यारा कलर आया है इसका सिकने के बाद। अब आगे का प्रोसेस क्या है उसको देखते हैं। इन सबको एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं। अब आगे इसको क्या करना है, इसी का आपको आगे चूरा करना है। तो चूरा करने के लिए आपको क्या करना है, कुछ बातों का ध्यान रखना है। इसको आपको जब तक ये हल्का गर्म रहेगा तो ही इसका अच्छी तरह चूरा हो पाएगा। अगर ये पूरी तरह ठंडा हो गया तो चूरा नहीं होगा। तो इसको हल्के गर्म में ही आपको अपने हाथ आपके ना जलें इसका ध्यान रखते हुए इस तरह चूरा करना है। जब ये चूरा हो जाए फिर आगे क्या करना है वो भी बताते हैं। इस तरह से आप एक एक करके, दो दो करके, जितना आपको ईजी लगे, आपसे आसानी से हो सके, आप इसको अच्छी तरह इसका चूरा कर लीजिए। अब ये सब सारा का सारा चूरा बन चुका है अच्छी तरह से। अब आगे इसमें क्या करना है, इसमें अब आप आगे आपको अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट्स, सूखे मेवे मिलाने हैं। वो आप कुछ भी, जो कुछ भी आपको पसंद हो वो सब डाल सकते हैं। खसखस मत डालिएगा, क्योंकि खसखस जो है एक नशीला पदार्थ भी होता है और शिव जी की पूजा में कोई भी मादक पदार्थ या वस्तु का प्रयोग नहीं करना चाहिए, ऐसा शिव पुराण में लिखा हुआ है। आप इसमें मेवे, ड्राई फ्रूट्स अपने मन से, अपने जो आपको अच्छे लगते हो वो डाल सकते हैं। आप उनको किसी कैसे भी डाल सकते हैं, उन्हें ग्रेट करके कद्दूकस करके डाल सकते हैं, या फिर आप उनको किसी चीज़ में कूट पीस करके, थोड़ा महीन करके या थोड़ा बारीक मोटा करके, जैसे आपको पसंद हो वैसे आप इसमें मिला सकते हैं और उसमें आपको डाल सकते हैं। इसमें एक चीज़ मिलाना हम भूल गए थे जल्दी में, पर हम आपको बता देते हैं कि आप इसमें अलग से जब ये सारा चूरा बन के तैयार हो जाए तो आपको इसमें अलग से 2-3 चम्मच शुद्ध देसी घी मिला लेना है। अगर शुद्ध देसी घी ना हो तो मूंगफली का तेल या तिल का तेल आप 1-2 चम्मच इसमें मिला सकते हैं। फिर आपको इसे अच्छी तरह मैश कर लेना है और एक प्लेट में निकाल के रख लेना है। अभी आप इसको खाने के लिए यूज कर सकते हैं, भगवान को, शिव जी को भोग लगाने के लिए, प्रसाद चढ़ाने के लिए यूज कर सकते हैं। अभी हर प्रकार से आप इसे यूज कर सकते हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी? ये मात्र 20 से 25 मिनट में बन के तैयार हो जाएगी और ये चूरमा बहुत जल्दी बन के तैयार होता है, इसलिए मैंने सोचा आपको ये वीडियो बना के दूं ताकि आपको अगर जल्दी कोई चूरमा बनाना है तो आपको आसानी से चूरमा भी बन जाए और आपके समय की भी बचत हो। मेरे चैनल में आकर के इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत सारा धन्यवाद करता हूँ। ये वीडियो मैंने अपनी मम्मी की हेल्प से बनाया है और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग कमेंट में thank you लिखें मेरी मम्मी के लिए और भोलेनाथ माता कामाख्या जी के लिए thank you लिखें। मुझे thank you मत बोलिए, सब भोलेनाथ माता कामाख्या जी को thank you बोलिए। चूरमे की रेसिपी आपको कैसी लगी इसके बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइए। बहुत बहुत धन्यवाद।